हरो दोस्तो अली आजमी ब्लोग चैनल में स्वागत आप लोग का उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे सेँगे यह दोआ करता हूँ सभी के लिए तो दोस्तों आज कुकिंग की वीडियो आप लोग को देखाने जा रहा हूं और cooking के बारे में जानकारी देने जा रहा हूं कैसे cooking आज मैं दोपहर में दाल बनाया हूं मात्र दाल बनाया था तो इतनी टेम मैं सोचा कि मुर्गी फराई कर लूँ तो मुर्गी फराई करने का आपको तरीका बता रहा हूं कि मुर्गी मुर्गी देखिए मैं लाया हूं ठीक है अभी मुर्गी आपको देखा रहा हूं यह मुर्गी लाया हूं ठीक है अब इसमें जो है नमक है मसाला है हर चीज इसमें मिला के रख दिया हूं यह देखिए मिला के रखा हूं बेतरीन से देख लिजी आप लोग अभी जो है इसको तो थोड़ी देर यह ईह से मिली हुई रख्की रहेगी कर तुरंट मिला के मसाला नहीं फराय करते हैं यह थोड़ी देर रहेगी इसके अंदर मसाला तब अच्छे से पहुंचेगा जगे जगे पे इसके बाद इसमें तेल डालें गए और फराई फेन में इसको फराई करेंगे तो ये बेहतरीन लज्जतदार होगी और जिसे कि आप तुरन मसाले डाल के और तुरन जो है तेल में डाल दिये तो वो टेस्ट नहीं आता और इसको फराई करने का है तेल पहले खुब गरम हो जाए उसके बाद धीमी आच में इसको फराई करिए एकदम बेहतरीन अच्छी फराई होगी कलक होगी और साधी टेस्ट आएगा तो आप लोग को काफी दिन के बाद आज आप लोग कूप कूप की वीडियो बना रहा हूँ कहीं खुबसूरती जगह पर जा नहीं पा रहा हूँ इसलिए आज कुकिंगी बना रहा हूँ और जो सौधी था उसके साथ मेरी आप लोग दो चार वीडियो देखे होंगे बनाया था वो बैरेन बोल के गया है जबसे कई दिन से वापस नहीं आया है अगर वो आपस आज आएगा या मिलेगा मुलकात होगी तो उसके साथ कोई कमेडी वीडियो बनेगी और आप लोग देखेंगे तो अगर दो तो छोटी सी बना रहा हो अगर अली आजमी बोलोग चैनल अच्छा लगो चैनल पर पहली बारा तो चैनल को आप लोग सब्क्राइब कर लें और जादधा जादधा सेर करें भाई यो लोग और अपने दूसों औरोक यां और सपवास से भिख दें और बेल आइक अओगा दबादें यं खुठोगा लगा दें लाइक कर लें और अपना खयार लखें और दोस्तों फिर मिलेंगे या कोई कूपसूरती जगे के